हेलो एवरीवन, आज हम video लेकर आए हैं GST से रिलेटेड। आप जानते हैं goods and services tax कुछ वर्षों पहले ही भारत सरकार ने और सभी राज्य सरकारों ने शुरू किया है। अब जो भी जो पहले हमारे सेल टैक्स होते थे, वैट होता था, वो सब अब बंद हो गए और अब नया टैक्स आया goods and services tax. ये वस्तु और सेवाओं पे कर लगाया जाता है पूरे देश में। तो ये वन नेशन वन टैक्स की बात हो रही है यहाँ पर। तो आज हम इस video में डिस्कस करेंगे goods and services tax के स्टार्टिंग इंट्रोडक्शन के बारे में। कुछ चीज़ें हम देखेंगे कि GST से पहले जो टैक्स सिस्टम था उसमें हमें क्या परेशानियाँ आती थीं, कुछ GST सिस्टम के फ़ायदे और समस्याएँ यानी नुकसान देखेंगे और लास्ट में हम फीचर्स देखेंगे GST की। तो ये सब चीज़ें हम इस video में देखेंगे। GST जो है वो अब विषय बन गया है सभी विश्वविद्यालयों में, बीकॉम में, बीबीए में, एमकॉम में, एमबीए में, सब जगह अब GST का एक सब्जेक्ट इंक्लूड हो गया है। तो उसी उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए ये video बनाया गया है कि आप सबको GST के बारे में कुछ कंसेप्ट्स क्लियर हो जाएं। तो शुरू करते हैं, हम इंट्रोडक्शन से करते हैं। GST जिसको हम वस्तु एवं सेवा कर भी कहा करते हैं, और ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट रिफॉर्म है टैक्स सिस्टम का हमारी आज़ादी के बाद। और GST जो है कि ये पाथ ब्रेकिंग सिस्टम है, बहुत ही बड़ा कर सुधार हुआ है और ये एक indirect tax है। पिछली video में अगर आप पिछली video देखेंगे तो उसमें हमने प्रत्यक्ष कर और अप्रत्यक्ष कर देखे थे, यानी direct tax और indirect tax. Indirect tax होता है जो हम सरकार को टैक्स डायरेक्ट ना देकर किसी मिडिल मैन को, बिचौलियों को देते हैं। जैसे आपने कोई सामान खरीदा तो आपने जो पैसे दिए, कोई दस रुपए का सामान खरीदा तो वो दस रुपए आपने दुकान वाले को दे दिए और उस दस रुपये में मान लीजिए एक रुपये का टैक्स है, तो आपने वो टैक्स का क्या जो कीमत है, टैक्स का जो अमाउंट है वो दुकान वाले को दे दिया है। अब वो दुकान वाला सरकार के अकाउंट में जमा कर देगा। तो इसलिए इसको इनडायरेक्ट कहा जाता है कि हम डायरेक्ट सरकार को नहीं दे रहे हैं, हम बीच में किसी और को दे रहे हैं और वो सरकार को दे रहा है, इसलिए इसको indirect tax कहा करते हैं। तो इसमें क्या हुआ कि बहुत सारे पुराने ज़माने के हमारे टैक्स चला करते थे, वो सब ख़त्म हो गए और सब की जगह एक GST ने ले ली जगह।
GST पूरे विश्व में सबसे पहले शुरू हुआ था फ्रांस में 1954 में। अब इतने वर्षों बाद लगभग 160 कंट्रीज़ अब GST को अपना चुकी हैं। बहुत सी जगह पर GST केवल एक सिंगल मॉडल है, एकल मॉडल है, लेकिन कनाडा है, ब्राज़ील है और हमारा भारत है, यहाँ पर दोहरा मॉडल चलता है, डुअल सिस्टम चलता है कि यहाँ पर जो GST अपनाया गया है वो राज्यों में भी लागू है और केंद्र में भी लागू है। तो जो भी आपका अमाउंट टैक्स जाता है, आधा राज्य सरकार रखती है और आधा केंद्र सरकार रखती है, इसलिए इसको दोहरा मॉडल यानी डुअल मॉडल कहा जाता है। ये जो goods and services tax है, इसको हम शॉर्ट में GST कहते हैं, तो आप जानते ही हैं। ये indirect tax है। सारे टैक्सों को, बहुत सारे टैक्सेस को ख़त्म कर दिया, जैसे एक्साइज ड्यूटी, वैट होता था, सर्विस टैक्स होता था, ये सब ख़त्म कर दिए गए हैं। और ये GST जो है ये गुड्स पर, वस्तुओं पर भी लगता है और सेवाओं पर भी लगता है। अगर कोई सामान खरीद कर आप दुकान से ला रहे हैं तो उस पर आपको GST टैक्स देना है। और अगर आप सेवाएँ ले रहे हैं, जैसे होटल में खाना खाने गए, तो वहाँ पर आपको जो आपका बिल बनेगा, जो पैसे देने हैं, उसमें सर्विस ये GST जुड़ा हुआ होगा। आपने इंश्योरेंस खरीदी, लोग हम अपना जीवन बीमा कराते हैं, इंश्योरेंस लेते हैं, तो उसमें वो क्योंकि वो सेवाएँ हैं तो उस पर आपको GST देना पड़ेगा। आप बैंक में गए, बैंक में आपने कोई सेवा ली तो बैंक वाले आपसे जो फीस लेंगे अपना, उसमें GST जुड़ा हुआ होगा, तो आप सेवाओं के लिए भी GST दे रहे हैं। ठीक है। फ्लाइट में जाते हैं, ट्रेन में जाते हैं, तो सब में टैक्सेस जुड़े हुए होते हैं। तो अब हमारा क्या हो गया कि केवल एक टैक्स हो गया, सिंगल वैल्यू एडिशन हो गया यहाँ पर, और एक कॉम्प्रिहेंसिव टैक्स हमारा ये व्यापक कर बन गया है। और टैक्सेस भी अलग-अलग जगह पर लगाए जाते हैं। इसके कई चरण हैं और यह माल के गंतव्य पर निर्भर करता है कि कितने स्टेप बाय स्टेप टैक्सेस लगते रहते हैं। आगे और अच्छी तरीके से हम इसको समझेंगे। ये देखिए, ये वो टैक्सेस हैं, सेंट्रल टैक्स हैं, राज्य सरकार के टैक्स हैं, कुछ केंद्र सरकार के टैक्स हैं जो पहले होते थे लेकिन अब वो ख़त्म कर दिए गए हैं और उसकी जगह केवल एक GST का टैक्स रह गया है। देखिए, सेंट्रल टैक्सेस केंद्रीय कर हैं, सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी है, एडिशनल एक्साइज ड्यूटी है, सर्विस टैक्स है, कुछ सरचार्जेस होते थे, सेंट्रल सेल टैक्स होता था, ये सब ख़त्म हो गए। ऐसी स्टेट टैक्सेस हैं, स्टेट का वैट होता था, एंटरटेनमेंट टैक्स होता था, एंट्री टैक्स, लग्जरी टैक्स, कुछ खरीद पर टैक्स होता था, परचेज टैक्स, तो ये सब टैक्स ख़त्म हो गए और अब केवल एक GST टैक्स रह गया है।
लेकिन यहाँ पर ये बात समझनी है कि दो एक एक दो जगह अभी GST लागू नहीं करा गया है। ये कुछ बेसिक कस्टम्स ड्यूटी हैं, ये गुड्स हम इंपोर्ट करते हैं, आयात करते हैं विदेशों से, तो उस पर टैक्स लगता है ये, तो ये अभी भी लग रहा है, यहाँ पर GST नहीं लगता है। दूसरा जो आपने देखा होगा, आप अपने मोटरसाइकिल में, कार में आप पेट्रोल या डीजल भरवाते होंगे, तो उसमें जो टैक्सेस लगते हैं, सरकार को जो टैक्स जाता है, उसमें अभी GST नहीं आया है, उसमें वो पुराने ही वाले टैक्स लग रहे हैं। पेट्रोल है, डीजल है, क्रूड ऑयल है, एविएशन जो हवाई जहाज़ों का जो फ्यूल आता है या नेचुरल गैस है, ये अभी GST के अंदर नहीं लाई गई हैं। क्योंकि GST लाएंगे, अब कोई भी कारण हो सकता है, मैं उस कारण में नहीं जाना चाहूँगा, लेकिन अभी टैक्स ये गवर्नमेंट हमसे ज़्यादा ले रही है। GST आ जाएगा तो टैक्स का कर रेट जो है वो कम हो जाएगा, लेकिन इससे क्या होगा कि राज्य सरकारों को राजस्व की नुकसानी हो जाएगी, उन्हें पैसा कम मिलेगा, टैक्स कम मिलेगा। इसलिए अभी बहुत सारे राज्य इसके फेवर में नहीं है कि पेट्रोल वगैरह को GST में लाया जाए, तो इसलिए अभी ये GST में नहीं आया है। पेट्रोल हो गए, डीजल हो गए, ये सब चीज़ें अभी GST इन पर नहीं लगती है। अब हम देखिए यहाँ पर समझेंगे कि GST कैसे कैसे, ऐसा नहीं है कि GST के दिमाग में एक दिन दिमाग में आया कि GST हमें लागू करनी है और वो उस दिन लागू हो गई, ऐसा नहीं है। कई वर्ष लग गए GST को अपनाने में। अलग अलग सरकारें हमारी देश में रही हैं, कई सरकारों ने इस पे काम किया, कई गवर्नमेंट ने काम किया, और 2004 से देखिए ये शुरू हुआ है और 2004 से लेके 2016 के आसपास जाकर ये टैक्स लगा है। तो देखिए 2004 में एक ये आइडिया आया कि इंडिया में भी ये GST होना चाहिए, तो केलकर कमेटी बनी थी, एक केलकर टास्क फोर्स थी, उन्होंने सिफारिश करी कि भाई हमारे देश में भी GST होना चाहिए। फिर उनकी सिफारिशों के बाद में फिर 2007 में कांग्रेस सरकार की गवर्नमेंट थी, उसमें श्री पी चिदम्बरम जी वित्त मंत्री थे, तो उन्होंने जो बजट पेश करा तो उसमें अनाउंस करा था कि हम भी GST लागू किया जाएगा। उन्होंने इसका जिक्र करा था उस समय जब उन्होंने बजट पेश किया था संसद भवन में, लोकसभा में 2007-8 में। कहने का मतलब यह है कि हमारे देश के नेताओं में, हमारे देश की सरकारों में दिमाग में उनके आ गया था कि हमें अब GST लानी है। बस समय की बात थी, क्योंकि उसमें संविधान में भी कुछ अमेंडमेंट करना पड़ता है, संविधान के कुछ आर्टिकल्स को बदलना पड़ेगा। तो इसलिए दिमाग में तो आ गया था, लेकिन समय के साथ साथ आगे कार्रवाई होती रही। फिर देखिए 2014 में ये बीजेपी की गवर्नमेंट आ गई थी, एनडीए गवर्नमेंट आ गई थी, और उन्होंने 122वां अमेंडमेंट करा, मान संविधान में कुछ बदलाव करने की कोशिश करी, तो अमेंडमेंट का बिल पेश हुआ, विधेयक पेश किया गया। और 2016 में 8 सितंबर 2016 को एक 101 अमेंडमेंट एक्ट 2016 पास हुआ और उसके साथ ही GST भारत में लागू हो गया। एक शुरुआत हो गई 2016 में, वो शुरू होना था। फिर मार्च 2017 में सेंट्रल गुड्स और सर्विसेज टैक्स बिल आया। बहुत सारे बिल लाने पड़ते हैं। Integrated goods and services tax bill आया, union territory goods and services आया, और goods and services tax compensation to states bill आया। ये संसद भवन में पेश किए गए, लोकसभा में पेश किए गए और इसको प्रेसिडेंट ने इनकी मंजूरी दे दी। तो ये सब बिल जो आए हैं ये 2000 ये 2017 होगा यहाँ पे, क्योंकि 2017 की बात हो रही है, को राष्ट्रपति की सहमति प्राप्त होने पर यह अधिनियमित हो गया। और फिर इसके बाद GST जो है वो राज्य GST कानून लागू किए गए। हर राज्य में धीरे-धीरे राज्य सरकारों ने भी इसको अपना लिया। और फिर 1 जुलाई 2017 से ये GST इम्प्लीमेंट हो गया। GST भारत में और सभी राज्यों में ये शुरू कर दिया गया। ठीक है, तो इस इस तरह से ये घटनाक्रम चले और GST 1 जुलाई 2017 को लागू हो गया। अब 1 जुलाई को ही हम, मैं आपको बता दूं, प्रतिवर्ष हम 1 जुलाई को GST दिवस के रूप में मनाते हैं, क्योंकि 1 जुलाई 2017 से ये GST लागू हुआ था, तो हर वर्ष प्रतिवर्ष हम 1 जुलाई को GST दिवस के रूप में मनाया करते हैं। अब देखिए हम बात करते हैं ऐसी कुछ कमियों की जो GST से पहले रही थीं, जब पुराने टैक्स लगा करते थे, indirect tax जो अलग-अलग बहुत सारे टैक्स थे वो लगा करते थे, तो उनमें कुछ समस्याएँ रहीं, कुछ कमियाँ रहीं। पहले हम उनको देख लेते हैं कि देखिए पहला पॉइंट है लिमिटेड कंप्लायंस एंड एनफोर्समेंट, सीमित अनुपालन और प्रवर्तन। यानी कि पहले हमारा इतना बड़ा स्ट्रक्चर नहीं था कि कोई टैक्स चोरी कर रहा है तो हम उतना हमारे पास रिसोर्सेज नहीं थे कि हम उनको पकड़ सकें, उतना बढ़िया हमारा सिस्टम नहीं था।
तो ये बड़ी समस्या रही कि हम जो भी कानून थे या जो सेल टैक्स था, वैट था, ये सब चीज़ें थीं, तो उनको हम सही से एनफोर्स नहीं कर पाए, उनको सही से हम उस हिसाब से लागू नहीं कर पाए जैसा करना चाहिए था। तो बहुत सारे रूल्स रेगुलेशंस फॉलो सही से नहीं हो पाते थे, लोग चोरी करते थे टैक्स की, क्योंकि तब ऑनलाइन सिस्टम भी इतना नहीं था। तो ये सब परेशानियां थीं कि भाई जब टैक्स चोरी ज़्यादा होती थी तो सरकार को राजस्व की भी हानि होती थी, उसको ज़्यादा पैसा नहीं मिल पाता था राज्य सरकारों को या केंद्र सरकार को, क्योंकि लोग चोरी करते थे टैक्स में, बहुत से माल छिपा कर बेच दिया, सरकार को नहीं बताया, तो फिर वो टैक्स बचा लेते थे। अब टैक्स बचा लिया तो सरकार को भी इतनी इनकम नहीं हो पाती थी। दूसरा, डिफरेंट टैक्स रेट्स थे। अब सब राज्य अपने अपने हिसाब से चलते थे। उत्तर प्रदेश में सेल टैक्स का रेट अलग होगा, मध्य प्रदेश में अलग होगा, कर्नाटक में अलग होगा, दिल्ली में अलग होगा, तो अलग-अलग रेट्स थे टैक्सों के। तो ये भी समस्या हो जाती थी कि भाई हर, मान लो हमारा कई राज्यों में काम चल रहा है, तो फिर हमें सब ध्यान रखना पड़ता था भाई वहाँ पे कितना परसेंट टैक्स देना है, हमारे राज्य में इसमें अलग टैक्स देना है, तो ये सब समस्याएं रहती थी। तो जो उद्योग थे, जो बिजनेसेस थे, अलग-अलग कर कानूनों और छूटों के अधीन थे। अब ऐसा भी हो जाता था कि कोई वस्तु पर हम टैक्स नहीं लगेगा हमारे राज्य में, लेकिन दूसरे राज्य में उस पर टैक्स लग जाता था। तो ये भी समस्याएं रहीं, क्योंकि हर राज्य अपने हिसाब से टैक्स वसूल करता था। तीसरा, several indirect tax heads existed. कई अप्रत्यक्ष कर मद थे पहले, तो बहुत सारे टैक्स, जैसे मैंने आपको बताया ना, एक्साइज भी देना है, सेल टैक्स भी देना है, सेंट्रल सेल्स टैक्स भी देना है, वैट भी देना है, तो बहुत सारे टैक्सेस लगते थे। टोल टैक्स भी देना है, ऑक्ट्राई ड्यूटी भी देनी है, तो बहुत सारे टैक्सेस होते थे। तो जितने ज़्यादा होते थे तो जो बिजनेसेस होते थे, कंपनियां होती थीं, उन्हें फिर अपना टैक्सेशन संभालना बड़ा भारी पड़ता था। और इससे क्या होगा कि कोई चीज़ छुट गई, ध्यान नहीं रहा, तो फिर मुकदमेबाजी का भी हमें देखना पड़ता था। सरकार हम पे पेनल्टी लगा देती थी कि भाई आपने इस मद का टैक्स नहीं दिया। तो ये सब इनका प्रबंधन करना बड़ा मुश्किल हो जाता था कि भाई कितने वैरायटी के टैक्स हैं और कितने सारे हमें टैक्सेस देने हैं। कोई छुट गया टैक्स देने से या समय निकल गया, क्योंकि सबका टाइम होता था कि भाई इस तारीख तक टैक्स जमा करना है, वो तारीख निकल गई, हम भूल गए, तो फिर पेनल्टी पड़ जाती थी। और पेनल्टी ज़्यादा हो जाए तो हमें फिर केस भी करने पड़ते थे कोर्ट में, तो मुकदमेबाजी भी बढ़ जाती थी और फिर फ्रॉड भी होने लगे थे, भाई से धोखाधड़ी भी हो जाती थी कि नहीं दे पाए, छिपा लिया फिर हमने, तो भी परेशानी हो जाती थी। तो ये समस्याएं पहले रही थी। अगला पॉइंट है इलीगल डीलिंग्स, अवैध लेन देन हो जाते थे।
क्योंकि Pre-GST में कंपनी जो हैं वो धोखाधड़ी भी बहुत होती थी। GST से पहले और GST शासन में विवाद हैं, असहमति है, धोखाधड़ी है, अवैध लेन देन है, ये सब आम बातें थी। कई कंपनियों में लेन देन के कारण टकराव और असहमति होती थी और लोग इसमें शामिल होते थे। सभी कर मदों पर नज़र रखना चुनौतीपूर्ण था क्योंकि बहुत सारे कर थे, तो इलीगल काम भी बहुत हो जाते थे उस समय, क्योंकि ऑनलाइन सिस्टम बिल्कुल था नहीं, तो गवर्नमेंट के पास इतनी मशीनरी भी नहीं थी कि इन सबको वो पकड़ सकें। और taxes levied at each stage, प्रत्येक चरण पर टैक्स लगता था। प्रोडक्शन कर रहे हैं तो एक्साइज ड्यूटी लग रही है, सामान बेच रहे हैं तो अलग लग रही है, रास्ते में सामान आ रहा है तो सड़कों पर देखा होगा टोल टैक्स अलग लग रहा है। तो इससे क्या होता था कि इतने सारे टैक्स हो जाते थे तो जो व्यापारी है या जो बिजनेसमैन है वो तो भाई सब टैक्स जोड़कर सामान बेचेगा। मान लो उसे बीस रुपए का का उत्पादन की लागत आई, उत्पादन की लागत आई, लेकिन बीस रुपए के साथ उसने दस रुपए का टैक्स भी चुकाया सब जगह जा जाके, तो बीस रुपए और दस रुपए तीस रुपए की लागत हो गई उसकी। दस रुपए बीस रुपए वो कमाएगा भी, और फिर वो उसने पचास रुपए में सामान ग्राहकों को बेच दिया। तो कहने का मतलब ये है कि जब टैक्स इतने वैरायटी के थे, इतने सारे टैक्स थे, तो उत्पाद की कीमत भी बढ़ जाती थी, हमें फिर सामान महंगा मिलता था। और कास्केडिंग इफेक्ट होता था, करों का व्यापक प्रभाव था इसमें। इसमें क्या होता था कि हर चरण पे टैक्स लगाया जाता था। मान लो किसी ने दस रुपए का सामान बनाया, अपना पाँच रुपए का प्रॉफिट जोड़ा, पंद्रह का बेच दिया, और उसमें एक रुपए का टैक्स भी था तो मान लीजिए सोलह का बेच दिया। अब जिसने सोलह का खरीदा उसने भी अपने पाँच छः रुपये प्रॉफिट कमाए, बीस का बेच रहा है तो फिर बीस रुपये भी, भी टैक्स देना पड़ेगा, क्योंकि भाई जितना बेचते जाएंगे आगे आगे टैक्स बढ़ता जाएगा। बीस में दो रुपये टैक्स हो गए तो बाईस हो गए, फिर उसने किसी और को बेचा, फिर आगे गया, फिर फिर आगे टैक्स लगेगा, तो टैक्स पे टैक्स बढ़ता रहता था, कर पे कर लगता रहता था कि व्यवसाय कर के ऊपर कर का भुगतान कर रहे थे, जिससे लागत बढ़ जाती थी और प्रतिस्पर्धा भी आपको भारी पड़ जाती थी, क्योंकि भाई अगर कोई चोरी का माल बेच रहा है उस पर टैक्स नहीं पड़ रहा ज़्यादा, तो वो सस्ता सामान बेच देगा, तो लोग उसका ही सामान ज़्यादा खरीदेंगे। तो ये पहले ज़्यादा समस्याएं थीं। लिमिटेड इनपुट टैक्स क्रेडिट था पहले। इनपुट टैक्स क्रेडिट का मतलब कि जो पिछला टैक्स दिया गया है वो सरकार आपको वापस कर देती थी, लेकिन ये उस हिसाब से पहले नहीं था।
जितना अब सही तरीके से हो रहा है कि उसमें इनपुट टैक्स क्रेडिट बहुत सीमित था। अभी इसका एग्जाम्पल हम आगे देखेंगे बाद में कि कैसे होता है। और इससे क्या होता था, लागत बढ़ जाती थी। तो उस समय उतने प्रावधान नहीं थे कि मान लीजिए पहले अगर पाँच रुपये का टैक्स हमने दिया, अब आगे वाले ने उसकी कीमत बढ़ गई सामान की, उसने दस रुपये का टैक्स दिया तो वो पाँच रुपये वापस हो जाएंगे जो उसने पिछले पाँच रुपये टैक्स दिए हैं, और अब आगे दस देने पड़ रहे हैं तो केवल आपको पाँच रुपये ही एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे। तो वो इनपुट टैक्स क्रेडिट कहा जाता था। No integration between goods and services tax. पहले क्या होता था, वस्तु सेवा कर, अब क्योंकि GST तो एक ही हो गया है, वस्तु और सेवा कर नाम हो गया, लेकिन पहले सेवा कर अलग होता था, वस्तु कर अलग होते थे, दोनों के टैक्स अलग अलग होते थे कि सर्विसेज पे अलग टैक्स लगता था और गुड्स पे अलग टैक्स लगता था, और दोनों के रेट भी अलग अलग होते थे और हर राज्यों में अलग अलग होते थे, तो कोई उनमें एकीकरण नहीं था। और अगला परेशानी क्या होती थी, मल्टीपल रजिस्ट्रेशंस होते थे कि एक्साइज ड्यूटी जानी है तो एक्साइज डिपार्टमेंट में हमें रजिस्ट्रेशन करना है अपने बिजनेस का, अपनी कंपनी का। कोई लग्जरी, लग्जरी टैक्स जाता है तो उस डिपार्टमेंट में अलग करना है। सेल टैक्स हमें चुकाना है तो सेल टैक्स डिपार्टमेंट में भी हमें रजिस्ट्रेशन करना है। अगर हमें सर्विस टैक्स चुकाना है तो हमें सर्विस टैक्स वाले डिपार्टमेंट में हमें रजिस्ट्रेशन करना है। तो बहुबिंदु पंजीकरण हो जाते थे, बहुत रजिस्ट्रेशन हमें कराने पड़ते थे। उन सबका ध्यान रखना, उनको सबको मेंटेन रखना और हर रजिस्ट्रेशन के फॉर्मेलिटी पूरी करना, उनका फीस वगैरह देनी, तो ये सब बहुत परेशानियों वाला काम था उस ज़माने में। और इंटरपर्सनल इश्यूज भी होते थे, पारस्परिक मुद्दे भी होते थे, क्योंकि राज्य सरकारों के अलग नियम थे, केंद्र सरकार के अलग नियम थे, तो दोनों में विवाद भी हो जाता था। एक राज्य में माल कर मुक्त था, दूसरे में कर योग्य है, तो इसलिए ये कठिन हो जाता था कि हमारा कहीं कर लग रहा है, किसी राज्य में टैक्स नहीं लग रहा है। और ऐसा भी हो जाता था कि हम कोई सामान को इस राज्य में किसी नाम से बुलाते हैं, उस प्रोडक्ट को वो दूसरे राज्य में किसी और नाम से बुलाते होंगे, तो ये भी समस्या हो जाती थी कि हर राज्य की बोली अलग है, लैंग्वेज अलग है और नाम भी बदल जाते थे प्रोडक्ट्स के। तो ये सब समस्याएं रही हैं GST से पहले वाले टैक्स सिस्टम की। अब हम आज देखेंगे इसमें वीडियो में कि जो टैक्सेस हमारे GST में लगते हैं वो देखिए तीन तरीके के लगते हैं। इसको हम बाद में डिटेल में भी पढ़ेंगे अगली वीडियो में, लेकिन अभी हम शॉर्ट में देख लेते हैं यहाँ पे कि जो टैक्स लगता है, मैंने अभी आपको पहले भी बताया कि जितना भी टैक्स लगेगा, GST लगेगा, वो आधा केंद्र सरकार को मिलेगा और आधा राज्य सरकार को मिलेगा। अगर यूपी में कोई टैक्स हम चुका रहे हैं तो आधा केंद्र सरकार रखेगी और आधा राज्य सरकार रखेगी। तो उसे हम central goods and services tax भी कहते हैं कि आधा सेंट्रल का आधा स्टेट का।
तो पहला हो गया central goods and services tax और दूसरा हो गया state goods and services tax. ये दोनों ही आधे आधे बट जाएंगे। मान लीजिए अगर 28% टैक्स लगता है किसी चीज़ पर तो 28% का 14% सेंट्रल गवर्नमेंट रखेगी और 14% स्टेट गवर्नमेंट रखेगी। और एक होता है integrated goods and services tax. ये ये टैक्स होता है कि जब अलग अलग राज्यों में सामान जाता है तो उसे हम आईजीएसटी कहते हैं कि जैसे उत्तर प्रदेश से सामान राजस्थान जा रहा है, पहले दोनों तो हो गए अपने एक ही राज्य में हमने सामान, मान लिया हम उत्तर प्रदेश में बिजनेस करते हैं, उत्तर प्रदेश में हमने सामान बेच दिया या खरीद लिया, तो वो तो सीजीएसटी और एसजीएसटी हो गया। लेकिन एक राज्य से दूसरे राज्य में जा रहा है सामान, मान लीजिए उत्तर प्रदेश से राजस्थान में जा रहा है या उत्तर प्रदेश से दिल्ली में जा रहा है, तब उस तरह के टैक्स को हम नाम देते हैं integrated goods and services tax. ये देखें हिंदी में भी लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं। वीडियो को पॉज करके आप पढ़ सकते हैं आराम से। आगे बढ़ते हैं, GST के फायदे देख लेते हैं कुछ कि अब GST चल रहा है, 2017 से शुरू हो गया था, तो कुछ फायदे भी हुए होंगे, उनको हम देखते हैं कि भाई जो टैक्स पहले बहुत सारे लगते थे अब कम हो गए हैं और उनका रेट भी कम हो गया है। पहले सारे टैक्स मिला के पता लगा 20% टैक्स चला जाता था, अब हमारे रेट 12% पे आ गए हैं या 5% हो सकते हैं। तो इससे क्या होता है कि जब टैक्स कम होते हैं तो कीमत कम रहती है और हम अपने सामान को अच्छी तरीके से विदेशों में जाके या भारत में कहीं भी बेच सकते हैं, तो प्रतिस्पर्धा बनी रहती है। अब कुछ हम फ़ायदे देख लेते हैं GST के, बेनिफिट्स देख लेते हैं। पहला है creation of a unified national market. या आप देखेंगे कि GST one nation one tax है, पूरे देश में ये GST चल रहा है और एक ही रेट है सब जगह, तो इसलिए इसको एकीकृत राष्ट्रीय बाजार बन गया है ये कि सब चीज़ें कॉमन टैक्स रेट है, जो प्रोसीजर है रजिस्ट्रेशन का और हर चीज़ का, क्या फॉर्म भरने हैं, क्या रिटर्न आपको भरने हैं, वो सब सेम है। तो एक तरह से इकोनॉमिक बैरियर्स हट गए हैं, जो आर्थिक बाधाएं थीं वो दूर हो गई हैं। अब पूरे देश में सारा सिस्टम एक जैसा हो गया है। यहाँ पर मैं ये बताना चाहूँगा आपको कि जो GST है जब शुरू हुआ था, पहले केंद्र सरकार ने जब संसद में पास हो गया, राष्ट्रपति महोदय ने वो पास कर दिया, तो सबसे पहले आसाम में के राज्य में शुरू हो गया था GST, और फिर धीरे धीरे सब राज्यों में होता रहा और सबसे आखिर में जम्मू कश्मीर में ये लागू हो पाया। तो लेकिन अब सब राज्यों में ये GST हमारा चल रहा है, तो एकीकृत राष्ट्रीय बाजार का निर्माण हो गया है। दूसरा पॉइंट, जो कास्केडिंग इफेक्ट्स जैसे मैंने बताया था वो काफ़ी हद तक कम हो गया है, क्योंकि सारा एक ही कर में समाहित हो गए हैं। पहले अलग अलग कर देने पड़ रहे थे, कर पे कर चला जाता था, कीमत बढ़ गई, कर जोड़ लिया, दूसरे आदमी ने को ने उसमें जोड़ लिया, कीमत बढ़ गई उसकी, फिर उस पर टैक्स दे रहा है, क्योंकि टैक्स तो प्रतिशत में होते थे, तो टैक्स पर भी टैक्स चला जाता था। लेकिन अब वो धीरे धीरे सब समाप्त हो गया है। देखिए मैं एग्जाम्पल ले लेता हूं यहाँ पर आपको कि एक सलाहकार है, कंसल्टेंट है, उसने सेवाएं दी किसी को, पचास हज़ार रुपये की सेवाएं दी, तो उसने उस पर पंद्रह प्रतिशत टैक्स ले लिया, साढ़े सात हज़ार रुपये। ठीक है भाई, हम अगर सर्विस देंगे तो हम उससे टैक्स भी वसूलेंगे और सरकार को जमा करेंगे। तो ये मैंने एग्जाम्पल ले, उदाहरण एक ले लिया है कि साढ़े सात हज़ार उसने टैक्स इकट्ठा करा उस आदमी से जिसको सर्विस दी, और वो सरकार को जमा कर देगा। उसने अपने ऑफिस के लिए कुछ सामान भी खरीदा और उस पर पाँच प्रतिशत का टैक्स पड़ा, बीस हज़ार रुपये का सामान खरीदा तो पाँच प्रतिशत हज़ार रुपये का उसने टैक्स दिया, किसी और को दिया, तो उसकी जेब से अब आज की तारीख में कितने निकल रहे हैं, साढ़े सात तो वो चुकाएगा, हज़ार रुपये ये चुकाएगा, तो टोटल मिला के साढ़े आठ हज़ार रुपये इस व्यक्ति को चुकाने पड़ेंगे सरकार को। साढ़े सात हज़ार क्योंकि हमने सर्विस दी थी उससे पैसे ले लिए साढ़े सात, और हज़ार हमने कोई सामान खरीदा था तो हमने हज़ार रुपये टैक्स के दिए थे, तो टोटल मिला के साढ़े आठ हज़ार रुपये हमारे पास से चले जाएंगे या चले गए। लेकिन GST में देखिए क्या होता है। GST में क्या होता है, पचास हज़ार पे मान लीजिए अठारह प्रतिशत ब्याज लगता है, ब्याज कह रहा हूँ मतलब टैक्स लगता है, तो अट्ठारह परसेंट हो गया नौ हज़ार, और जो हमने बीस हज़ार का सामान खरीदा था पाँच प्रतिशत के हिसाब से एक हज़ार, वो हमें वापस मिल जाएंगे, क्योंकि जो हम इनपुट, इसे ही हम इनपुट टैक्स क्रेडिट कहा करते हैं कि जो हम आज टैक्स दे रहे हैं लेकिन उससे संबंधित हमने पीछे अगर टैक्स चुकाया है तो वो टैक्स हमें वापस मिल जाएगा, क्योंकि हम जो अब टैक्स दे रहे हैं वो टोटल अमाउंट पे दे रहे हैं, और पीछे कम अमाउंट था, कम टैक्स था, तो वो टैक्स का पैसा आपको वापस मिल जाएगा। तीसरा फायदा GST से हुआ है, जो मेक इन इंडिया कंसेप्ट हमारा इनिशिएटिव चला, जो हमारे माननीय प्रधानमंत्री महोदय ने चालू करा मेक इन इंडिया कंसेप्ट, तो मेक इन इंडिया इनिशिएटिव चल रहा है, तो उससे भी ये जो GST आया है उससे बहुत फ़र्क मिला है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हमारे देश में ही बनने लगी हैं, तो हम विदेशों कॉम्पिटिटिव हो गए हैं, हम विदेशों में आराम से अपना सामान बेच सकते हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा हम अपना अपना सामान बना रहे हैं, हम आत्मनिर्भर बनने की कोशिश कर रहे हैं कि हम ज़्यादा से ज़्यादा सामान हम खुद अपने देश में बनाएं और अपने देश में बेचें और विदेशों में भी निर्यात करें। तो क्योंकि अब GST आ गया तो टैक्स का रेट कम हो गया, तो चीज़ें के सामानों की कीमत भी कम हो जाएगी, जो उत्पाद कर रहे हैं, उत्पाद है हमारा, प्रोडक्ट है, वो सस्ता हो जाएगा, तो हम उसे आसानी से विदेशों में बेच सकते हैं, क्योंकि हमारी लागत कम रहेगी तो हमारी कीमत कम होगी, तो विदेशी भी हमारा सामान जल्दी से खरीद लेंगे क्योंकि वो सस्ता मिलेगा।
पहले टैक्सेस ज़्यादा लगते थे, लेकिन अब GST आ गया तो टैक्स कम हो गया, तो सामानों की, वस्तुओं की कीमत भी कम हो गई। अगला पॉइंट है इंक्रीज इन गवर्नमेंट रेवेन्यू। अब इससे क्या हुआ, क्योंकि सबको कंप्लायंस सही से हो रहा है, सारा हिसाब किताब बिल्कुल अनुपालन बिल्कुल सही हो रहा है सब नियमों का, चोरी कम हो रही है, सब कुछ ऑनलाइन सिस्टम चल रहा है, तो सरकार को ज़्यादा टैक्स मिल रहा है। अब इस समय समझ लीजिए आप डेढ़ लाख करोड़ या पौने दो लाख करोड़ एक एक महीने में टैक्स मिल रहा है सरकार को, तो कितना अच्छा अमाउंट अब सरकार को मिल रहा है और इस पैसे से सरकार हम लोगों को ही सुविधाएं प्रदान करती है। अगला पॉइंट कंपोजिशन स्कीम। देखिए सरकार ने GST में ये भी बहुत अच्छी चीज़ बनाई कि जिनकी, जिनका व्यापार छोटा है उन्हें ज़्यादा बड़ा, ज़्यादा कर या ज़्यादा टैक्स नहीं देना चाहिए, तो इसलिए सरकार ने एक कंपोजिशन स्कीम चालू करी जो छोटे व्यापारी हैं कि जिनका पूरे साल में बिक्री होती है लगभग डेढ़ करोड़ तक, तो उनको फिर सस्ती दरों पर एक से लेके छः प्रतिशत तक के बीच में रहता है उनका। वैसे तो हमारा GST का टैक्स का रेट अट्ठाईस परसेंट परसेंट तक है, लेकिन जो छोटे व्यापारी हैं जिनका बिजनेस या जिनका, जिनकी बिक्री लगभग डेढ़ करोड़ रुपए तक ही रहती है वर्ष में, तो उनको छूट दी गई है कि वो कम दरों पे अपना टैक्स दे सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा एक से लेके छः प्रतिशत के बीच में वो टैक्स रहता है। तो छोटे व्यापारियों का भी ख्याल रखा गया है और उनको एक स्कीम बना दी है कंपोजिशन स्कीम, तो उसमें उनको टैक्स कम लगेगा। अगला पॉइंट इजी कंप्लायंस हो गया। जैसे मैंने आपको बताया कि भाई इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है, आजकल इंटरनेट का ज़माना है, तो इंटर आईटी सिस्टम बन गए हैं, सारे टैक्स पेयर्स जितने करदाता हैं उनका रजिस्ट्रेशन होता है, उन्हें नॉर्मल अपने फॉर्म रिटर्न रेगुलर भरने पड़ते हैं। जो GST जमा करनी है वो भी ऑनलाइन जमा हो जाती है, बैंक से सीधे कट जाएगी, और कंपनी का अकाउंट है या बिजनेस वाले का अकाउंट है, व्यापारी का अकाउंट है, उससे सीधे गवर्नमेंट के अकाउंट में पैसा जमा हो जाता है। तो पारदर्शी भी हो गया है सामान चीज़ें, और सबको, सबका अनुपालन भी सही से हो रहा है। Next point gain to manufacturers. अब इसमें देखिए फायदा यहाँ पे निर्माताओं को, निर्यातकों को भी हो रहा है। अब क्या फायदा हो रहा है कि पुराने जो इतने कर थे सेंट्रल गवर्नमेंट के, स्टेट गवर्नमेंट, सब मर्ज हो गए, सब एक साथ हो गए।
पुराने वाले टैक्स सब खत्म हो गए। अब अंतर्राष्ट्रीय बाजार की, इंटरनेशनल मार्केट की हम बात करते हैं तो वहाँ पे हम कॉम्पिटिटिव हो गए हैं, वहाँ पे हमारा सामान अब अच्छी तरीके से बिक पा रहा है। सारे राज्यों में अब एक जैसे टैक्स होते हैं, तो व्यापारियों को जो समस्याएं आती थी कि भाई किस किस राज्य में कितना टैक्स है सब याद रखना है, कहीं कोई भूल गए तो पेनल्टी पड़ जाएगी, तो वो सब चक्कर अब ख़त्म हो गया है। तो हर चीज़ का अनुपालन सही हो रहा है। आपको भी अपने ऑफिस में इतना खर्चा नहीं करना पड़ेगा क्योंकि अब एक रेट है टैक्स का और आप आराम से टैक्स जमा कर सकते हैं। पहले बहुत सारे लोगों को रखना भी पड़ता था कि अलग-अलग टैक्स हैं, अलग-अलग जगह जाना पड़ता था, हर ऑफिस में जाना पड़ता था, एक्साइज डिपार्टमेंट में अलग जाना है, सेल टैक्स डिपार्टमेंट में अलग जाना है, तो अलग-अलग जगह पे जाना पड़ता था। लेकिन अब एक GST है केवल, तो सब काम एक जगह ही हो जाते हैं। Next, better controls on leakage. जो रिसाव हो रहा है, जो टैक्स की चोरी करने वाले लोग हैं उनको भी कंट्रोल करा जा रहा है, उनको भी, की भी धड़ पकड़ चली जा रही है, उनको भी पकड़ा जा रहा है कि अब क्योंकि इनपुट टैक्स क्रेडिट भी मिलता है कि सब लाइन से चलेगा तो जो, जो जिसने पिछला टैक्स चुका दिया वो वापस मिल जाएगा। पहले दस हज़ार की चीज़ थी, दस हज़ार पे टैक्स दे दिया, फिर वो सामान कुछ और बना या बढ़ा, बीस हज़ार की हो गई तो बीस हज़ार पे टैक्स दे दिया, तो दस तो पहले से जुड़े हुए हैं उसमें, तो जब बीस हज़ार का टैक्स दिया और जो पहले दस का टैक्स दिया तो बीस हज़ार का टैक्स तो चुका दिया, लेकिन दस हज़ार का टैक्स आपको वापस मिल जाएगा। तो अब ये सीधी लाइन हो गई। अगर बीच में भी कड़ी टूट गई, किसी ने चोरी कर ली टैक्स की, तो एकदम गवर्नमेंट को पता चल जाएगा। तो देखिए बहुत बढ़िया सिस्टम बनाया है कि भाई हमें पिछला टैक्स जो चुका दिया वो वापस भी लेना है। अब कहीं कड़ी टूट गई बीच में, चेन टूट गई बीच में, तो वहीं गवर्नमेंट को पता चल जाएगा कि कहीं कुछ गड़बड़ हो रही है। तो जो लीकेज हो जाती थी, जो चोरी होती थी, वो लगभग अब खत्म होती जा रही है। नेक्स्ट, हायर रेवेन्यू एफिशिएंसी। जैसे मैंने बताया कि आपको पौने दो करोड़, पौने दो लाख करोड़ रुपए हर महीने सरकार को GST से, टैक्स से मिल रहा है। तो सरकार की एफिशिएंसी बढ़ गई है, दक्षता बढ़ गई है टैक्स इकट्ठा करने में। जो टैक्स का कलेक्शन का जो खर्चा होता था, इतने सारे ऑफिसेज बनाने पड़ते थे, इतने सारे आदमी रखने पड़ते थे, इंस्पेक्शन करना पड़ता था, लागत ज़्यादा आती थी सरकार को टैक्स इकट्ठा करने में, वो अब काफ़ी हद तक कम हो गई है। इम्प्रूव्ड कॉम्पिटिटिवनेस, ये भी मैंने आपको बता दिया कि व्यवसाय करने की लेन देन में जो लागत थी वो कमी आई है, व्यापारी जो हैं वो कॉम्पिटिटिव बन गए हैं, प्रतिस्पर्धा में खड़े हैं। अब विश्व बैंक का भी मानना था ये कि जो ये goods and service tax आया है ये बहुत ही इम्पोर्टेंट, महत्वपूर्ण सुधार है और भारत के विनिर्माण क्षेत्र में, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में ये बहुत कॉम्पिटिटिवनेस होगा, क्योंकि GST आने से चीज़ें सस्ती हुई हैं तो हम अच्छी तरीके से अपना सामान विदेशों में बेच सकते हैं।
तो ये GST के कुछ फ़ायदे हैं, इंपॉर्टेंट बेनिफिट्स मैंने आपको ये बताए हैं। बार बार आप वीडियो देखेंगे तो आपको और ज़्यादा अच्छी तरीके से ये समझ में आ जाएगा। ये सब लिखा हुआ है, आप इसको पढ़ भी सकते हैं। मैंने वही बताया है जो इसमें लिख रहा है, लेकिन फिर भी आप इनको पढ़ सकते हैं। हिंदी में भी है, इंग्लिश में भी है। हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स और इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स दोनों इसको आसानी से समझ सकते हैं। अब हम थोड़े नुकसान या कुछ समस्याएं भी देख लेते हैं कि हर चीज़ के फ़ायदे भी होते हैं, कुछ नुकसान भी होते हैं। सिक्के के दो पहलू होते हैं, आप जानते ही हैं। तो कोई भी सिस्टम आप बनाइए, कुछ अच्छाई भी होंगी उसमें, कुछ बुराई भी हो सकती हैं। तो कुछ कमियां भी हम देख लेते हैं, कुछ समस्याएं देख लेते हैं। इंक्रीज्ड कंप्लायंस बर्डन, अब कहने की बात है थोड़ा ये समस्याएं भी बढ़ी हैं। देखिए नया सिस्टम आया है, 2017 में आया है, तो अभी बहुत ज़्यादा साल नहीं हुए हैं, सात साल ही करीब हुए हैं, सात आठ साल ही होते आ रहे हैं अब। तो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेज हैं, छोटे व्यवसायी हैं हमारे। अब इसमें थोड़े से शुरू में बहुत सारे रिटर्न भी भरने पड़ते हैं हमें, हर महीने रिटर्न भरने, हर महीने फॉर्म भरने हैं कि आपकी पूरे महीने में कितनी बिक्री हुई है, कितना टैक्स पड़ा है, कितना आपने टैक्स जमा कर दिया है, सब चीज़ें आपको हर महीने जमा करनी है। तो इससे क्या होता है कि हर कंपनी को, हर व्यापारी को कोई ना कोई दो चार आदमी इस काम के लिए रखने पड़ेंगे, तो इससे लागत बढ़ जाती है। कौन-कौन से अकाउंटिंग प्रैक्टिसेस हैं, उनके लिए नए नए सॉफ्टवेयर आ गए हैं। पहले आपने सुना होगा टैली सिस्टम होता था, कॉमर्स के बच्चे ज़्यादा जानते होंगे। टैली एक सॉफ्टवेयर होता था जिससे हम अकाउंट्स वगैरह, अपने फाइनल अकाउंट्स, बैलेंस शीट वगैरह बना लेते थे। अब GST से संबंधित भी सॉफ्टवेयर आ गए हैं, वो भी आपको रखने हैं, क्योंकि भाई सब चीज़ें अब सॉफ्टवेयर के द्वारा ही होना है, सब ऑनलाइन सिस्टम है। तो इससे क्या होता है कि सॉफ्टवेयर है, उसका मेन इंस्टॉलेशन करना है, मेंटेनेंस करना है और उसे चलाना भी आना चाहिए। तो अपने जो हमारे कर्मचारी हैं, जो हमारे एम्प्लॉयज़ हैं, उनको हमें सिखाना भी है, उन्हें ट्रेनिंग भी दिलवानी है कि भैया GST का जो सॉफ्टवेयर है किस तरह से चलेगा, किस तरह से आपको हर महीने फॉर्म भरने हैं। ये सब चीज़ें थोड़ी महंगी हो जाती हैं, इससे थोड़ी लागत बढ़ भी जाती है, क्योंकि भाई नई नई चीज़ें हैं तो समझने में थोड़ा परेशानी भी आती है। यही बात देखिए यहाँ पे लिखी है, कॉम्प्लेक्सिटी, जटिलता है बहुत, बहुत सारे रूल्स रेगुलेशंस हैं। इसीलिए देखिए GST आपके सिलेबस में डाला गया है कि आप भी इसको समझें, क्योंकि as a commerce student, management students, आप बी कॉम कर रहे हो, चाहे एम कॉम कर रहे हो, चाहे एम ए कर रहे हो, एम बी ए कर रहे हो, एम ए इकोनॉमिक्स कर रहे हो, बी बी ए कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, लेकिन क्योंकि आप एक कॉमर्स इकोनॉमिक्स की एक लाइन होती है तो उसमें आपको GST के बारे में जानकारी होनी चाहिए। तो थोड़ा क्योंकि नया कानून बना तो लोगों को इतनी आसानी से एकदम समझ भी नहीं आ रहा, इसमें भी अलग-अलग कुछ टैक्स रेट्स हैं और फिर छोटे बिजनेसेस को इन सब चीज़ों को समझने में परेशानी आती है।
थर्ड है higher tax rates on certain goods. इसमें देखेंगे आप कि पिछली कर व्यवस्थाओं की तुलना में उच्च GST दरों के कारण कुछ उत्पाद और सेवाएँ अधिक महँगी हो गई हैं। पहले कुछ अलग टैक्स होते थे, अब कुछ अलग टैक्स हैं। ऐसा हो सकता है कि पहले कुछ वस्तुओं पे पहले ज़्यादा टैक्स लगता हो, अब कम हो गया हो GST में, या ऐसा हो सकता है कि पहले कम टैक्स था, अब GST में ज़्यादा हो गया हो, तो कुछ गुड्स में ज़्यादा टैक्स भी हो गया है। अगला पॉइंट है टेक्निकल ग्लिचेस, तकनीकी गड़बड़ियां भी हो जाती हैं। भाई आप सॉफ्टवेयर पर काम कर रहे हैं, कंप्यूटर पर काम कर रहे हैं और सब कुछ ऑनलाइन सिस्टम है, गलत हो सकता है कुछ एंट्री आप कर दें, आपको एक लाख लिखना है, दस लाख लिख गया, एक जीरो फालतू हो गई है, एक जीरो कम हो गई, तो ये सब टेक्निकल परेशानियां भी आती हैं। पोर्टल जो उनका वेबसाइट होती है, कभी-कभी लास्ट डेट आ रही है कि भाई कल तक हमें फॉर्म जमा करने हैं, पता लगा इंटरनेट बिगड़ गया। हमारे देश में कभी-कभी ऐसा हो जाता है ना, कहीं कोई समस्या आ जाती है तो इंटरनेट बंद कर देती है गवर्नमेंट। अब उस समय समस्या आ गई कि भाई हम अपना वेबसाइट कैसे चलाएं, तो ये टेक्निकल प्रॉब्लम्स तो बीच-बीच में आती ही रहती हैं। अब जैसे आखिरी समय आता है, पूरा महीने के आखिर में हमें कुछ फॉर्म जमा करने हैं, रिटर्न भरने हैं। अब लास्ट में भरना है तो जो जो टाइम से भर लेते हैं वो तो ठीक है, लेकिन जो लास्ट में काम करने वाले लोग होते हैं, फिर वेबसाइट हैंग होने लगती है कि भाई सभी लोग लग गए हैं, पूरे इंडिया में हज़ारों लाखों करोड़ों बिजनेसेस हैं, हज़ारों लाखों कंपनियां हैं, तो सभी अगर लास्ट में काम करेंगे, आखिरी तारीख में काम करेंगे, तो फिर वेबसाइट हैंग हो जाएगी, वेबसाइट अटक जाएगी। तो ये तकनीकी गड़बड़ियां कभी-कभी बीच में आती रहती हैं। नेक्स्ट है आर्थिक व्यवधान, इकोनॉमिक डिसरप्शन। इसमें क्या था, आर्थिक व्यवधान उत्पन्न हुए शुरू में, क्योंकि नई प्रणा-, प्रणाली आई थी, नया सिस्टम आया था और सब इसके लिए तैयार भी नहीं थे। व्यापारियों को कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि किस तरह से हमें करना है, तो कुछ लोगों ने टेम्परेरी बिजनेस अपना बंद कर दिया, भाई अभी बंद कर देते हैं, पहले GST के सिस्टम को हम समझेंगे और उसके बाद अपना बिजनेस हम चालू करेंगे। तो कुछ ने तो अपना बिजनेस टेम्परेरी बंद कर दिया उस मंदी के दौरान कि भाई अभी ये सिस्टम हमें समझ में नहीं आ रहा है, पहले इसको समझेंगे। अब जो बड़ी-बड़ी बिजनेसेस होते हैं वो तो भाई बड़े-बड़े प्रोफेशनल लोगों को रख लेते हैं, जैसे हमारे चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हैं, वो बहुत विद्वान लोग होते हैं, सीए होते हैं, कंपनी सेक्रेटरी होते हैं, कॉस्ट और मैनेजमेंट अकाउंटेंट होते हैं। तो ये जो बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं भाई उन पे अच्छा पैसा होता है, तो वो तो बड़े-बड़े विद्वान लोगों को, प्रोफेशनल लोगों को रख लेते हैं। लेकिन जो छोटे बिजनेसमैन हैं, बिजनेसमैन हैं छोटे, जो या कह लीजिए स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेज हैं, माइक्रो एंटरप्राइजेज हैं, तो छोटे एंटरप्राइजेज, छोटे बिजनेसमैन जो थे वो इतना खर्चा नहीं कर सकते थे, तो इसलिए उन्होंने कुछ दिन के लिए अपने बिजनेस को टेम्पररी बंद भी कर दिया था। तो इससे आर्थिक व्यवधान भी उत्पन्न हुए थे।
नेक्स्ट है हमारा इनएडिक्वेट ट्रेनिंग। प्रशिक्षण हमें अच्छा नहीं दिया गया उस समय, या कुछ लोगों को नहीं मिल पाया कि सारे, बहुत सारे बिजनेसेस को GST के बारे में किस तरह से काम करना है नहीं पता था। अब इससे क्या हुआ, जब नहीं पता था, पूर, पूरी जानकारी हमें नहीं थी, तो गलतियां भी हो जाती थी। कभी हम रिटर्न नहीं भर पाए कि भाई रिटर्न भरना था, हमें पता ही नहीं चल पाया, कुछ जिस तरीके से भरना था हम उस तरीके से नहीं भर पाए, तो इससे क्या हुआ, गलती हो गई, और गलती हो गई तो सर, सरकार व्यापारियों पर पेनल्टी लगा देती थी। जो इस छोटे बिजनेस थे उसको उतने संसाधन नहीं थे, इतना उनके पास इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं था, उतना बुनियादी ढांचा उनका नहीं था कि भाई वो इस नए नए सिस्टम में, टैक्स सिस्टम में एकदम ढल सकें। तो इसलिए ये बीच बीच में कुछ समस्याएं होती रहीं, लेकिन अब काफ़ी हद तक ये सब चीज़ें सही हो गई हैं, लेकिन कुछ समय ये समस्याएं रहीं। अब हम आगे देखते हैं GST के फीचर्स, कुछ विशेषताएं देखते हैं जो अब तक हम समझ गए हैं, जो उसके फायदे नुकसान देखे, उसका ही समरी है एक तरीके से ये। जब जो अब तक हमने पढ़ा है इस वीडियो में, जो हमने चर्चा करी है, डिस्कस करा है, उसकी एक समरी ही है ये। देखिए, पहला है कॉम्प्रिहेंसिव टैक्स, व्यापक कर है। मैंने आपको बताया कि व्यापक कर है, पूरे देश में ये लागू है, हर राज्य में ये लागू है GST इस समय। तो सिंगल टैक्स सिस्टम है, पूरे राज्य में ये indirect tax लगा हुआ है। डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स है, ये गंतव्य आधारित है कि टैक्स कलेक्ट होता है जहां पर सामान बिक रहा है, बनाने पर नहीं लग रहा टैक्स, जहां पर बिक रहा है सामान वहां पर यह टैक्स लगाया जा रहा है। मल्टी स्टेज टैक्सेशन है, हर स्टेज पर लगेगा सप्लाई चेन में, प्रोडक्शन से लेके फाइनल कंज्यूमर। मैंने अगर सामान बेचा तो वो टैक्स देना है, फिर जिसको बेचा वो आगे बेचेगा तो फिर उसको टैक्स देना है, फिर उसने किसी और को दिया, जैसे होता है ना हमारे बड़े एजेंट्स होते हैं, फिर होलसेलर होते हैं, फिर रिटेलर होते हैं, तो इस तरह से कई मिडिलमैन होते हैं बीच में जब तक ग्राहक के पास जाता है। तो होता क्या है कि हर स्टेज पे हमें टैक्स चुकाना है और पिछला टैक्स आपको वापस मिल जाएगा, आगे का टैक्स देंगे, पिछला जो आपने चुकाया खरीदते वक्त सामान को तो वो आपको वापस मिल जाएगा, उसको हम क्या कहते हैं, इनपुट टैक्स क्रेडिट। अगला है डुअल स्ट्रक्चर। जैसे मैंने बताया डुअल स्ट्रक्चर दोहरा मॉडल है हमारा ये, कि इसमें राज्य भी रहेगा और केंद्र सरकार भी रहेगी, दोनों मिलकर रेवेन्यू को जो टैक्स आया उसका उसको बांटेंगे। अगला है इनपुट टैक्स क्रेडिट। ये मैं बता चुका हूं कि पिछला जो टैक्स दिया है वो आपको वापस मिल जाता है। अगला पॉइंट है यूनिफॉर्म टैक्स रेट, समान कर दरें हैं कि पूरे देश में एक जैसे वस्तु की एक जैसा ही टैक्स रहेगा, चाहे आप जम्मू कश्मीर में हो, चाहे आप अरुणाचल प्रदेश में हो, चाहे आप कर्नाटक में हो, केरला में हो, कहीं भी हो आप, एक वस्तु पर एक जैसा ही टैक्स लगेगा पूरे भारत में।
इसलिए इसको समान कर दरें कहा गया, यूनिफॉर्म टैक्स रेट्स। और अगला पॉइंट है सिंप्लीफाइड कंप्लाइंस है। जैसे मैंने बताया कि पूरे देश में ऑनलाइन पोर्टल चल रहे हैं, ऑनलाइन वेबसाइट्स चल रही हैं, तो एकीकृत प्रणाली ये बन गई है, सब सुव्यवस्थित है, सही तरीके से अब सब काम चल रहे हैं। अब देखिए पूरा GST है, इतना बड़ा सिस्टम है, तो उसे कंट्रोल करने वाली एजेंसी भी होनी चाहिए कि इनको कि सब चीज़ें सही चल रही हैं, नहीं चल रही हैं। तो उसके लिए सरकार ने GST काउंसिल भी बनाई है। <coughs> ये संवैधानिक संस्था है, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है GST काउंसिल, जिसे GST परिषद कह देते हैं हिंदी में। तो ये गवर्निंग बॉडी है जो GST के रेट्स कितने होने चाहिए, जैसे आजकल पाँच प्रतिशत है, बारह प्रतिशत है या अठारह प्रतिशत है, अट्ठाईस प्रतिशत है, तो किस किस वस्तु पर कितना कितना टैक्स लगना है, और बीच बीच में जो भी समस्याएं आती हैं GST के इम्प्लीमेंटेशन में, कार्यान्वयन में, कि सही से कार्य चलता रहे, तो उसमें अगर कोई समस्या आती है तो ये GST काउंसिल देखता है। और GST काउंसिल का जो चेयरमैन होता है, जो सबसे बड़ा हेड होता है, वो हमारे फाइनेंस मिनिस्टर होते हैं, वित्त मंत्री। जो हमारी केंद्र सरकार में वित्त मंत्री हैं, जो संसद में बजट पेश करते हैं, तो उन्हें हम फाइनेंस मिनिस्टर कहते हैं। फाइनेंस मिनिस्टर इसका चेयरमैन होता है और हर राज्य के वित्त मंत्री उसमें मेंबर होते हैं। तो सबकी सलाह मशवरा से ये GST के रेट्स वगैरह सब डिसाइड होते हैं। आजकल बात हो रही है, जैसे हम इंश्योरेंस लेते हैं, जीवन बीमा होता है ना, सुना होगा आपने कि हम अपनी ज़िंदगी का बीमा करा लेते हैं कि कुछ कोई हादसा हो जाए तो हमारे परिवार को वो पैसा मिल जाए इंश्योरेंस कंपनी से, तो उसमें भी GST लगती है। तो भाई ये देखिए पूरे देश में ज़रूरत की चीज़ है कि आदमी की मृत्यु हो जाती है तो उसके परिवार को कुछ सहारा मिल सके, तो इसलिए अब सरकार सोच रही है कि इस पे रेट कम करे जाएं GST के, जिससे कि सबको आसान इंश्योरेंस मिल सके, सस्ता इंश्योरेंस मिल सके। तो इस तरह की बातें हो सकती हैं कि भाई हमें इंश्योरेंस पे या जीवन बीमा पर हमें रेट कम करना है, तो ये कौन डिसाइड करेगा? ये GST काउंसिल डिसाइड करेगी, जिसमें हर राज्य का वित्त मंत्री होगा और केंद्र के वित्त मंत्री होंगे, और ये GST काउंसिल इसको ध्यान में रखेगा। तो आपने देखा, हमने एक GST का एक कंसेप्ट समझने की कोशिश करी है। आप इसको डिटेल में पढ़ सकते हैं, इंटरनेट पे मैटर मिल जाता है, बुक्स आती हैं इसकी, और ये वीडियो में भी आपको अच्छा स्टडी मटेरियल ये मिल जाएगा आपको। तो ये इससे आप अपनी परीक्षाओं की तैयारी कर सकते हैं।
ई वे बिल सिस्टम भी होता है। देखिए इसमें ई वे बिल क्या होता है कि जो सामान जाता है रास्ते में, तो जो सामान, क्योंकि बीच में चेकिंग भी होती है, चेक पोस्ट भी बने होते हैं, तो उस एक ई वे बिल दिया जाता है कि भाई क्या क्या इसमें सामान, एक पेपर दिया जाता है, डॉक्यूमेंट होता है, उसमें लिखा होता है कि कौन सी कंपनी सामान भेज रही है, किस कंपनी को भेज रही है, कहाँ जाना है और इसमें क्या सामान रखा गया है, क्या वस्तु है और उस पर कितना टैक्स दिया गया है, ये सब चीज़ें ए वे ई वे बिल सिस्टम होता है। और जैसे मैंने बताया रिड्यूसिंग कास्केडिंग इफेक्ट है कि कर पे कर नहीं लगता, अब अब आपको इनपुट टैक्स क्रेडिट मिल जाता है कि जो पिछला कर दिया है वो वापस मिल जाएगा, आगे का आपने चुका दिया, जो आपने पिछला दिया है वो आपको वापस मिल जाता है। तो टैक्स पे टैक्स अब नहीं लगता है। ठीक है, तो अब आप यहाँ तक समझ गए होंगे। कोई समस्या हो आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। फिर भी आप वीडियो को बार-बार देखें तो ये कंसेप्ट आपको और आसान तरीके से समझ में आ जाएगा। कमेंट बॉक्स में कोई समस्या हो आप लिख दीजिएगा, मैं उसका उत्तर वहाँ पर दे दूंगा। Thank you.